मेरा हो मन स्वदेशी मेरा हो तन स्वदेशी मर जाओ तो भी मेरा हो वे कफन स्वदेशी दूसरा पित्त का हिस्सा पित्त का हिस्सा बहुत क्लियर है एकदम स्ट्रेट फॉर्वर्ड है कि घी जादा खाएंगे पित्त आपका हमेशा सम रहेगा और जादा घी खाने का जो समय है वो बारिश के दिनों में और ये जो गर्मी के दिन होते है न उस समय घी जादा खाईए ताकि पित्त को कंट्रोल करके रख और वात के लिए मैं पहले ही बता चुका हूँ अभी ये जितनी बात है आप सोचो कितनी सरल है बस हमें अपनी जीवन शेली में थोड़ा बदलाव करना है जीवन शेली में बदलाव से पहले मन में संकल्प लेना है कि जी हम तो ऐसे ही चलेगके दुनिया जिदर जाए जाए हमें उससे मतलब ने हम तो ऐसे चले तो तो ये तीन चीज़ें अगर आपने देख ली तो बहुत अच्छा है अब थोड़ा आगे चले अब और दूसरी चीज़ों पर मैं चलता हूँ कि और कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आपके आसपास हैं और आपके वात-पित-कफ तीनों को सम पे लाने में मदद कर सकती हैं य दुनिया का सबसे बड़ा ओशदी केंद्र हमारा रसोई घर है सबसे बड़ा ओशदी केंद्र रसोई घर है अब दुरभागे से हम रसोई में जिनको मसाला कहते हैं न मसाला वहां मसाला कुछ नहीं है सब ओशदी है मसाले का और ओशदी का अंतर मालूम है ये मसाला तो श शब्द भी आया हिंदुस्तान में सत्रवी अठारवी शतावदी का साहित जब मैं पढ़ता हूँ तो जब तक मुगलों का राज्जी रहा तब तक मसाले शब्द का बहुत उप्योग है मुगलों के राज्जी के पहले एक भी जगे किसी भी शास्त्र में मसाला नहीं है चरक सहिता पढ़ी मैंने कहीं भी मसाला नहीं है उसमें सुशृत में कहीं मसाला नहीं है बागवट की कहीं मसाला नहीं है पुराने जितने लेखक हुए हैं दस्वी शतावदी के पहले के कहीं भी किसी ने मसाले शब्द का इस्तेमाली नहीं किया हर जगे है तो औशदी है औशदी औशदी जीरा औशदी धनिया औशदी ये औशदी के रूप में है तो इनकी जो प्रापरटीज हैं रसोई घर की औशदियों की ये सब आपके चिकित्सा के लिए हैं अब मुझे समझ में आता है कि हमारे पुराने जमाने की माताएं बहने जो हमारी दादी हैं नानी हैं उन्होंने अपनी अपनी बेटियों को जो कुछ सिखाया सबजी बनाना तो क्या-क्या डालना जीरा चाहिए धनिया चाहिए हींग चाहिए मातरा कितनी कितनी चाहिए वो स शाम को कफ जगा होता है तो ये पूरे 24 गंटे में उपर नीचे होता रहता है तो 24 गंटे में जो बाद पित कफ उपर नीचे होता रहता है तो सबजियों में उसी के हिसाब से औशदिया डाली जाती है जैसे दुपहर की सबजी बने दुपहर की तो मेरी दादी को मैंने देखा था कि दुपहर की सबजी बनाएगी तो अजवाइन जरूर डालेगी उसमें और वो ही सबजी रात को बनाती थी तो अजवाइन नहीं डालती थी तो एक बिन मैंने दादी से पूछा कि यही सबजी दुपहर को मैंने खाई तो इसमें अजवाईन थी, शाम को खाई तो नहीं क्यों, तो उसने उत्तर तो नहीं दिया तो उसने का मेरी माने ऐसा सिखाया बस बात खतम हो गई अब उस समय मैं भी मान लिया कि ठीक है उसकी माने सिखाया अब जब मैंने काम शुरू किया ये चिकितसा पर तब मेरे समझ में आया कि अजवाईन जो है पित नाशक है घी के बाद देशी गाय के घी के बाद जो सबसे ज़्यादा पित नाशक दूसरी कोई चीज़ है तो वो अजवाईन है और दुपहर को पित बढ़ता है आप जानते हैं और वो स्वाबाविक है क्योंकि खाना खाने के लिए पित बढ़त नहीं चाहिए तो उस समय अजवाईन डाली जाती है सबजी में क्योंकि दुपहर को ही शरीर को अजवाईन की ज़रूरत होती है पित को समपे लाने के लिए तो भारत में ज़्यादा तर माताएं बहने ये बात जानती है कि दुपहर की सबजी में अजवाईन चाहिए दुपहर का दही है ना दही का मठा उसमें भी अजवाईन का बगार लगता है दुपहर की वैलिवेशन नहीं किया ये हमारी मूर्ख था हमारे याँ तो एक बहुत बड़ा दुश्करम इस देश में हुआ है अंग्रेजों के हम गुलाम हो गए तो सब कुछ हम भूल गए अपनी चीज़ है अंग्रेजों ने जो सिखाया वो ही हमें याद है तो हम जीडीपी का कैलकुलेशन करते हैं अंग्रेजों के फार्मूले से जीडीपी निकलता है इस देश का ग्रॉस डमेस्टिक प्रॉडट्ट तो मैंने बहुत बार इस देश के अर्थशास्त्रियों से पूछा कि जीडीपी में आप विच्चित्र विच्चित्र कैलकुलेशन करते हैं जैसे भारत की पुलिस है उस पर जो खर्चा हो रहा है वो जीडीपी का हिस्सा है अगर चोरियां बढ़ी डकेतियां बढ़ी तो पुलिस का खर्च बढ़ेगा तो GDP बढ़ेगा और प्रधान मंत्री छाती ठोक के कहगा मेरे जमाने में GDP 10% से उपर बढ़ गया So what? पुलिस का खर्च बढ़ गया मने चोरियां बढ़ गई, डकेतियां बढ़ गई, अत्याचार बढ़ गई, अनाचार बढ़ गई जीडीपी बढ़ गया, तो क्या बड़ी बात है? तो हमारे जो जीडीपी के कैलकुलेशन बढ़े विच्चित रहें, इसमें चोरी हो, डकेती हो, लूट मारी हो, तो जीडीपी बढ़ेगा लेकिन माताएं बہने घर में जो करती रहती है, वो जीडीपी में है यह नहीं, कैलकुलेशन ही नहीं है उसका, भारस सरकार कोई कैलकुलेशन नहीं करती, कि किसी माने एक किलो पापड बना दिये, तो जीडीपी बढ़ा कर नहीं, तो कहते हैं, जी मालुम नहीं बढ़ा कर नहीं बढ़ा क्योंकि calculation नहीं है किसी माने दाल की बड़ी बना दी पांच किलो दाल की तो GDP बढ़ा के नहीं बना आपका मन क्या कहता है बुद्धी क्या कहती है बढ़ा के नहीं बढ़ा किसी ने बड़ी बना दी, किसी ने पापड बना दिये, किसी ने कुछ बना दिया, किसी ने गोंद के लड़ू बना दिये, किसी ने मावे का कुछ बना दिया तो GDP तो बढ़ी रहा है, लेकिन हम calculate नहीं कर रहे हैं उसको, क्योंकि अंग्रेजों के यहां महिलाओं का किया हुआ काम महत्तु का नहीं माना जाता अंग्रेजों के यहां, यह जो अंग्रेज जात हैं न दुनिया में, यह महिलाओं के किये हुए काम को काम ही नहीं मानती, आपको मालूम है 2000 साल यूरोप में महिलाओं को पुर्षों से हमेशा कम वेतन मिलता रहा, और आज भी है यह, कई देशों, वो मानते ही नहीं कि इनका कोई काम काम है क्यों, वो महिलाओं में आत्मा नहीं मानते, हाँ यूरोप का सबसे बड़ा दार्शनिक है, प्लेटो वो कहता है कि इस्त्रियों में आत्मा ही नहीं होती आत्मा सिर्फ पुरुषों में होती है तो इस्त्रि जो करे वो बेकार है पुरुष जो करे वो ही अच्छा है तो उनके यहां से यह कैलकुलेशन हमारे आ गया, कि इस्त्रि कुछ भी करे तो कामी का नहीं, तो अंग्रेजों का 200-200 साल जो राज चल गया उसमें हम सब के दिमाग खतम हो गए सोचना विचारना बंद हो गया तो हमने भी वह इमान लिया मैं अब इसको बदलना चाहता हूँ और मैं यह समझना चाहता हूँ और समझाना चाहता हूँ कि इस्त्रियां जो कर रही है वो किसी डॉक्टर से कम नहीं है बस अंतर इतना है कि डॉक्टर को आप फीस देकर उससे एडवाईज ले रहे है हमारी दादी नानी फोकट में वो ही एडवाईज दे रही है धनिया खाओ, जीरा खाओ और यह अजवाईन खाओ आपके पेट की गैस खतम हो जाएगे और यह साले तीन हजार साल से वैसे का वैसा ही है अजवाईन खाओ तो गैस खतम होती ही है कभी भी आप करके देख लो आप में से किसी को भी बहुत गैस बनती हो पेट में, एसलिटी की तकलिफ हो आज से शुरू कर दो आप खाना खाया, तो उसमें ध्यान रखो अजवाईन ज़्यादा रहे, डाल में, सबजी में वगरा वगया, और अगर नहीं कर पा रहे है तो खाना खतम करते ही थोड़ी अजवाईन खालो अजवाईन ज़्यादा तकलिफ ना कर दे उसका बैलेंस है काले नमक के साथ तो थोड़ा अजवाईन और काला नमक मिला के हर खाने के बाद खा के देख लो तीन दिन में न आपकी गैस बंद हो तो आप जो कहो मैं हारने को तयार यह गारंटी मैं नहीं दे रहा हूँ यह गारंटी अजवाईन दे रहिए मेरी गारंटी नहीं अजवाईन के गारंटी है तो वो कहते हैं बागवट्ट जी कि पित्त को सम रखने के लिए हमारे रसोई में घी के बाद जो दूसरी चीज है वो है अजवाइन अब एक और बसाता है अपनी स्वैंपार्ट घर में ऐसी ही एक बहुत अच्छी आउश्ड है उसका नाम है जीरा जैसे हलद है ऐसी ही एक है जीरा जीरा बहुत अच्छी आउश्ड पित्त के जितने भी लोग हैं आपके शुरील में ये सब जीरे से चीख हो जाए है पित्त के रोग आप सब समस्ते पेट में जैस बनना पेट में जलन होना खटी खटी दकार होना बोजन का पचल नहीं होना इंडाइजेशन होना वोमिटिंग होना बार बार उल्टी होना वोमिटिंग संसेशन होना नौसिया होना ये सब पित्त के रोग इन पित्त के रोगों की सबसी अच्छी आउशद है उसका नाम है जीरा जीरे को ले लीजे आधा चम्मच और आधा का पानी ले लीजे उसमें मिला देजे पानी को खूब गरम कर लीजे पानी को फिर खंडा कर लीजे खंडा करके इस पानी को चाई की तरह से पी लीजे और जो जीरा उसमें है उसको चबा के खाले तो देमित रूप से अगर सुबह सुबह आपने लेना शुरू किया तो ये जीरा पित्त के सभी रोपों को आपके शरीर से बिल्कुल दूचर दे जैस बनना बंद हो जाएगी खट्टी दकारे आना बंद हो जाएगी बोजन की जो अपच है वो ठीक हो जाएगी वोमिटिंग संसेशन बिल्कुल ठीक हो जाएगा इंडाइजेशन बिल्कुल ठीक हो जाएगा ये सब बीमारी तिस सब्दने जिट्टी दीएगा जिनको भी कहते ना फित्त बिगर गया है जीरा घाएग। वो इस कृत्त बिगराद आप जीरा दो खेएग हो प्हुत और पहले तो चैनल सब्सक्राइब करें, फिल लाइक, कमेंट और शेयर करें.